अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फ़ोन की भी घंटी बजे। <laughs>
दोस्तों, मैं इसमें बताने वाला हूँ जो तीन प्रकार की जुगाड़ से मैं घर में पेंट कर रहा हूँ, बहुत ही आसान तरीका से। आइए आप लोग भी जानिए। कोई भी कलर है, चाहे नीला पीला प्राइमर हो, पेंट हो, white paint हो, तो सब आप कर सकते हैं। अगर टैलेंट है तो सब कुछ आप कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं kalakaar Rajeev Ranjan और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल kalakaar Jhakash. दोस्तों, सबसे पहले हमको ज़रूरत होता है ब्रश का, ब्रश और रोला का। तो रोलर मैं इसके बाद यूज करूँगा। तो सबसे पहले चलते हैं ब्रश के से कैसे किया जाता है। ये रहा बिजली वाली पाइप, एक इंच मोटा वाला। तो बिजली वाली पाइप है, अगर आपके पास बिजली वाला पाइप नहीं है तो कोई डंडे से भी आप यूज कर सकते हैं। तो चलते हैं, जैसे कि बिजली वाली पाइप में जो है ये ब्रश हम अंदर किए, ब्रश इसमें लगा दिए और उसके बाद जहां मेरा हाथ नहीं पहुंचता है वहां तक जो है मैं कर सकता हूं। तो जैसे आप देख रहे हैं, मैं अभी प्राइमर ट्राई कर रहा हूं। तो प्राइमर ट्राई कर रहा हूं तो छत और दीवार के लिए सेम ही प्राइमर मैं अभी यूज कर रहा हूं। तो अभी नहीं पौड़ी है नहीं कुछ है, तो इस इस जगह जो है इसी तरह मुझे करना पड़ता है। तो ऐसा नहीं कि जो हर घर में कोई सीढ़ी हो या बड़े टेबल है या कुछ भी है तो हर घर में उपलब्ध नहीं होता। ऐसे में आप लोग भी देख देख लीजिए जो इस तरह करना पड़ता है। तो अगर आप टैलेंट है धार बनाने में और ब्रश चलाने में, तो आप जो है नीचे से भी ऊपर तक जो है अच्छी तरह से आप कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं अभी जो पीओपी का डिज़ाइन और मोल्डिंग जो है इसमें जो है ब्रश से करना पड़ता है। तो वैसे मैं अभी वाइट प्राइमर कर रहा हूँ, तो ये हर जगह करना पड़ता है। जैसे आप कोई एक कलर करना चाहते हैं तो इसमें कोई लिवड़ने का चांस नहीं रहता है, जहाँ मर्जी आप कर सकते हैं, इसी तरह किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों के पास भी शेयर कर दीजिए। और ये रहा वेंटिलेशन। तो वेंटिलेशन में जो है कोई ऊंचा चढ़कर ही मारना पड़ता है। तो मैं चलता हूँ रोलर से किस तरह किया जाता है। तो ये भी रहा बिजली का पाइप ही, इसमें जो है ये भी एक इंची का है, एक इंची मोटा है और दस फुट लंबा है। तो दस फुट लंबा है, जैसा कि आप रोलर में देख रहे हैं पीछे की ओर डंडे में जो है इसमें मोटा सा छेदा रहता है।
तो वो जो है बिजली वाले पाइप में डालना पड़ता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं बिजली वाले पाइप में डालने के बाद जो है ये टाइट नहीं हुआ, ये लूज ही है। तो इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा कपड़ा लेंगे, सूती का कपड़ा, और कपड़ा जो है लगभग एक फुट कपड़ा लेके जो है इसमें लपेट देंगे। अच्छी तरह से लपेटने के बाद जो है जैसा कि अभी आप देख रहे हैं इसमें अच्छी तरह से टाइट करके आप लपेट दीजिए। लपेट देने के बाद जो है इसमें आप जो है रोलर को घुसा दीजिए। रोलर घुसाने के बाद जो है ये बिल्कुल फिट आ जाता है, पूरी तरह से टाइट हो जाता है। अब ये निकलने का चांस नहीं रहता इसमें। और इसके बाद हम चलेंगे जो किस तरह प्राइमर या white paint जो भी मर्जी कर सकते हैं। तो मैं चल रहा हूँ प्राइमर करने के लिए। तो ये रहा सेट हो गया दस फुट का ये पाइप है। तो इसमें डालेंगे बड़े वाली बाल्टी में, बीस लीटर बाल्टी है तो इसमें तीन चार लीटर अभी प्राइमर बाकी है। तो इसमें हम यूज करेंगे रोलर जो है डंडे की सहायता से। देसी जुगाड़ जो है ये इसी को कहते हैं देसी जुगाड़। तो अगर घर में रहते हुए भी अगर आप यूज नहीं करें तो बेहद ही अच्छा नहीं होता है। तो अगर आप ये वीडियो देखे होंगे तो अच्छी तरह से जानकारी मिल गया होगा जो किस तरह देसी जुगाड़ से हमको पेंट भी करना पड़ जाएगा। तो जैसा कि हम देख रहे हैं जो ऊपर से नीचे तक जो है किस तरह मैं कर रहा हूँ। तो दोस्तों अगर इसमें जैसा कि रेड कलर और कोई ऐसा डार्क कलर अगर करना चाहते हैं तो इसी तरह जुगाड़ बना के आप कीजिए। वैसे तो एक कंपनी वालों ने डंडे भी बना दिए हैं छोटा बड़ा करने के लिए, तो दो सौ तीन सौ रुपये में डंडा मिलता है। तो डंडे की सहायता से भी कर सकते हैं। अगर घर में बिजली का पाइप है तो अगर पचास साठ रुपया मिलता है, अब इस तरह से आप भी कर सकते हैं, या तो एक कोई डंडे की सहायता से भी कर सकते हैं। तो जैसा कि मैं बता रहा हूँ रेड कलर या पर्पल कोई भी डार्क कलर अगर आप दीवार में कराना चाहते हैं या करना चाहते हैं तो ब्रश से जो है कहीं कहीं जोड़ का निशान आ जाता है, बाद में धब्बा जैसा वाइट जैसा निशान आ जाता है। इस तरह जगह पे, ऐसा जगह पे आप जो है इसी तरह आप रोलर यूज करेंगे तो अच्छा रहेगा, नहीं जोड़ का निशान होगा नहीं कुछ। ऊपर से लेके नीचे तक इसी तरह आप कीजिए, कोई धब्बा कोई निशान नहीं रहेगा। तो इस जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने आप लोग को यही देसी जुगाड़ बताने के लिए ये वीडियो बनाया है। और आप लोग अगर इसमें कुछ सीखे होंगे और किस कुछ सीख लिए होंगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों।
जैसा कि आप देख रहे हैं, जहाँ पौड़ी होता है, जहाँ सीढ़ी होता है, वहाँ तो कर लेते हैं। अगर जहाँ नहीं होता है उस जगह पे इसी तरह करना पड़ता है। कितना दोस्त जो है क्या करते हैं, जो ऊपर से लेके नीचे तक कर लेते हैं, कहीं कहीं छूट जाता है। ऐसे में आप डंडे में या बिजली के पाइप वाले डंडे में आप ब्रश या रोलर लगा के आप ऊपर से नीचे तक कर सकते हैं। कहीं ऊपर चढ़ने का, कहीं नीचे गिरने का भी चांस नहीं रहता है। अच्छी तरह से आप कर लीजिए। अगर दो बार चार बार इस तरह आप कीजिएगा तो अच्छी तरह से टैलेंट हो जाएंगे करने में। दोस्तों अगर कोई दिक्कत हो रहा है समझने में तो मुझे कमेंट करें, कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और जैसा कि आप अभी देख रहे हैं, मैंने नीचे से ही ऊपर तक छत में जो है रोलर लगा के प्राइमर कर रहा हूँ। पीओपी का सीलिंग है। तो दोस्तों अगर पीओपी का सीलिंग सीलिंग है आप लोग को भी, तो पीओपी करने के बाद प्राइमर कर किया जाता है और प्राइमर करने के बाद ही एक्रेलिक वॉल पुट्टी किया जाता है। अगर एक्रेलिक वॉल पुट्टी नहीं कर सकते हैं और नहीं करना चाहते हैं तो डायरेक्ट इस पर आप पेंट कर सकते हैं, इस पर कोई पुट्टी करने की ज़रूरत नहीं होता है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कितना अच्छे तरह से हो जाता है। अगर दो बार चार बार ट्राई कीजिएगा तो ज़रूर हो जाएगा। लेकिन दोस्तों रूला से जो है आप पेंट प्राइमर यही सब आप यूज कर सकते हैं, समोसम आप नहीं कर सकते। समोसम नहीं होता है, समोसम और वाइट सीमेंट नहीं होता है रोलर से, ब्रश से ही आपको करना पड़ेगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। बने रहे यूट्यूब चैनल kalakaar jhakash पर।